ये है होंडा की नई naked street fighter bike Honda Hornet 2.0 with assist slipper clutch with fierce engine, मतलब कि भयंकर इंजन। तो ये इस नई ई ट्वेंटी वाली Honda Hornet 2.0 में कितने बड़े बदलाव हुए हैं, इसमें कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं 2023 में और इसकी प्राइस क्या है, mileage क्या है, कंप्लीट डिटेल मैं आपको देने वाला हूँ इस नई बाइक के बारे में। तो बस बने रहें हमारी इस वीडियो के साथ। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों ये जो Honda Hornet 2.0 आप देख रहे हैं, इसका पहला मॉडल 2015 में लॉन्च किया गया था 160 सीसी इंजन के साथ। उसके बाद ये 2.0 हुई और उसमें आया 180 सीसी का इंजन, जिससे इसको बोला गया फियर्स इंजन। मतलब कि फियर्स को मैंने गूगल पर ट्रांसलेट करके देखा तो उसका मतलब बताया गया कि भयंकर इंजन। तो इसमें और क्या-क्या मिलते हैं, उससे पहले हम ये जानते हैं कि भाई इसका लुक किस लिए बनाया गया है। तो यहाँ पर जो जैसे यंग जनरेशन है, यंगस्टर्स को ज़्यादा ध्यान में रखे बनाया गया है, यंग जो बाइकर्स हैं उनको ध्यान में रखकर इसका डिज़ाइन बनाया गया है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो पूरा मासिव फील आएगा, मतलब मस्कुलर जगह जगह पर आपको कट मिलेंगे, पूरा मस्कुलर फीलिंग आएगी। इसका जो टैंक है वो काफ़ी मस्कुलर बनाया गया है और उसी हिसाब से इसका एरोडायनामिक डिज़ाइन बनाया गया है, जिसमें अगर आप इसकी फ्रंट एलईडी लाइट को देखेंगे जो थोड़ी छोटी सी है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको रोबोटिक फील देगी, थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगेगा इस बाइक में। और ख़ास करके जब आप देखेंगे मैट रेड पर ये गोल्डन कलर के अपसाइड डाउन फॉर्क देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। और उसी हिसाब से इसमें sporty split seat, sporty grab rail, split grab rail with 140 mm के वाइट टायर इस बाइक में आपको मिलते हैं, जिससे ये बाइक देखने में ज़बरदस्त लगती है भाई। आगे से पीछे से कहीं से भी अगर आप देखते हैं तो ये बाइक वाकई में आपको अच्छी लगेगी। और अगर आप राइट साइड से देखते हैं भाई ना, तो मतलब जो जो सोच कर जो सोच रही है इस बाइक को बनाने में वो सफल रही है। मतलब एक स्ट्रीट फाइटर अगर आप एक नेकेड बाइक चाहते हैं तो आपको लुक के मामले में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब बात करते हैं भाई फीचर्स की। तो देखिए फ्रंट में एलईडी लाइट और जैसे कि इसमें ये अपसाइड डाउन फॉर्क, ये सारी चीज़ें आती थी, लेकिन इसमें बदलाव ये हुआ है कि इसमें अब आपको असिस्ट स्लीपर क्लच मिलने लगा, जिससे आपका अप शिफ्ट और डाउन शिफ्ट बहुत ज़्यादा क्विक शिफ्ट, मतलब थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप कहीं पर भी चलाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी से गियर आप चेंज कर पाएंगे। इसके अलावा जो सबसे बड़ा बदलाव है वो इसके एलईडी इंडिकेटर आप देखेंगे, ये वाले एलईडी ब्लिंकर्स इसमें अब आपको मिलने लगे हैं और हजार्ड लाइट स्विच के साथ मिलते हैं, जिससे आप चारों इंडिकेटर एक साथ ऑन कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब इसमें थोड़ा सा और डिटेल से बात करेंगे, लेकिन आप ये देख लो कि मैं ई ट्वेंटी वाली ही दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पर देखेंगे ये ई ट्वेंटी लिखा हुआ है और यहीं पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये मैट रेड है और मैट रेड मुझे बड़ा गजब लगता है भाई कलर, और ख़ास करके जैसे जब इस पर पॉलिश लग जाती है तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर आप देखेंगे होंडा का थ्री डी लोगो इसमें आपको मिल जाता है। अच्छी बात यह है कि जैसे इस मैट रेड पर आपको गोल्डन फॉर्क जैसे ये गोल्डन फॉर्क जो दिए गए हैं उसी से मिलते जुलते आपको hornet, वो भी हाफ गोल्डन है हाफ सिल्वर है। यहाँ पर आप देखेंगे सिल्वर आपको ये स्टिकर मिल रहे हैं, यहाँ पर आपको ये गोल्डन है और यहाँ पर भाई 2.0 लिखा हुआ है। और जिस कलर में ये Bike है उसमें इसमें ड्यूल टोन मडगार्ड मिल रहा है, ब्लैक पीछे है आगे महरून है, मतलब कि मैट रेड है, और वही आपको स्टिकर इसके एलॉय व्हील पर मिल रहे हैं। और एलॉय व्हील भी आप देखेंगे भाई, इनको एक ही माना जाए, 1 2 3 4 5 रॉड वाले इसमें आपको मिलते हैं। और 110 70 17 का इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर रिफ्लेक्टर दिए गए हैं और उसी कलर में आपको इसमें इंजन काउल भी दिया गया है, जो कि अच्छा लग रहा है। इसी से तो इसमें स्पोर्टी फील आ रही है। और 180 सीसी की Bike में आपको ड्यूल स्टैंड मतलब डबल स्टैंड भी मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है। बाकी इंजन कट ऑफ स्विच और साइड स्टैंड ये तो छोटी मोटी बात है। यहाँ पर आपको एल्युमिनियम मिल रहा है, जैसे मैंने आपको एसपी में दिखाया था उसमें सब मेटल का था, बट इसमें आपको एल्युमिनियम का मिल रहा है। यहाँ पर आपको एल्युमिनियम का मिल रहा है तो थोड़ा सा प्रीमियम फीलिंग आएगी। यहाँ पर आपको ये फुटरेस्ट लग जाएगी, जिससे कोई भी बैठेंगे लेडीज़ तो बैठने में कोई दिक्कत नहीं रहेगी। Chain cover, half chain cover लगी हुई है, ओरिंग वाली चैन इसमें आपको मिल जाती है। और भाई टायर ये देख लो आप, एमआरएफ का टायर लगा है, 140 70 17 का ट्यूबलेस टायर है। अगर रेडियल होता तो और ज़्यादा इस Bike में मज़ा आने वाला है। अब इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखेंगे भाई तो ये आज जैसे साइलेंसर का जो शेप है उसको थोड़ा सा कम किया गया है, जिससे ये डिस्क ब्रेक और ये टायर और ज़्यादा उभर के सामने आ रहे हैं, जिससे ये Bike देखने में बहुत ज़बरदस्त लग रही है भाई। अब यहाँ पर थोड़ा सा और डिस्क ब्रेक अगर आप पीछे देखेंगे 220 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है, सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। आगे देखेंगे दो सौ छिहत्तर एम एम की डिस्क ब्रेक है भाई, और इसमें सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। मुझे लगता है कि इतनी पावरफुल Bike में अगर इसमें 220 मतलब कि और बड़ी और प्लस इसमें ड्यूल डिस्क ब्रेक के साथ साथ ड्यूल चैनल एबीएस होता तो मुझे लग रहा है कि भाई इस Bike में और ज़्यादा मज़ा आता। दो सौ छिहत्तर एम एम की आगे डिस्क ब्रेक है। और अगर आप इंजन को देखेंगे भाई तो इसमें मशीन फिनिश दिया गया है इसका हेड। और एक चीज़ आप देखेंगे, ये जो ये जो इंजन आप देख रहे हैं इसका 160 सीसी से बेस लिया गया है। जो 160 सीसी की एसपी या यूनिकॉर्न आती है इंजन, उसी के बेस पर ही इसको बनाया गया है। बट इधर से आकर दिखाओ भाई Rahul, ज़रा ये दिखाना ज़रा। यहाँ पर आप देखेंगे एक रॉड है, ये रॉड इसमें ये लगी हुई है जो एस पी वन सिक्सटी में नहीं थी, जिससे ऑयल कूलिंग को और ज़्यादा इम्प्रूव किया जाए, क्योंकि जब इतनी पावरफुल Bike बहुत तेज़ चलती है तो ऑयल मतलब कि कूलिंग का ध्यान रखा जाता है। अगर इस Bike में देखा जाए तो एक सौ चौरासी दशमलव चालीस सीसी का 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर इंजन मिलता है, जिसमें आपको 17 एचपी की पावर मिलती है पचासी सौ आरपीएम पर, पंद्रह दशमलव नौ न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है छः हज़ार आरपीएम पर, इकसठ एम एम बोर है, तिरसठ दशमलव नौ एम एम इसका स्ट्रोक है, 5 गियर हैं, असिस्ट स्लीपर क्लच इस Bike में आपको मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है भाई। और अगर हम इस बाइक के सीट हाइट की बात करें भाई, तो मैं इसको लगा लेता हूँ। सात सौ नब्बे एम एम सीट हाइट है। आप बैठेंगे एकदम ज़बरदस्त लगेंगे इस पर। और जैसे सिटिंग पोजीशन भी बढ़िया है इस बाइक का। मैं टेस्ट राइड रिजल्ट आपको बताऊंगा। और भाई अच्छी बात यह है कि मात्र 141 किलोग्राम की ये बाइक है, जिस पर 17 एचपी की पावर मिलेगी, 15.9 न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलेगी। तो वजन के हिसाब से जब पावर आप देखेंगे, पावर डिलीवरी वो अच्छी रहेगी। जब मैं चलाऊंगा तो उसके बारे में बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर आप देखेंगे लगभग एक सौ सड़सठ एम एम इसका ग्राउंड क्लियरेंस है। अब मीटर दिखाते हैं भाई आपको। यहाँ पर सबसे पहले आप चाबी देखेंगे। यहाँ पर मैं आपको चाबी दिखा देता हूँ। ये है Honda Hornet 2.0 की चाबी, ये रही। और इस चाबी को लगाने से पहले आप यहाँ पर देखेंगे इंजन स्टार्ट स्टॉप की बटन है, हजार्ड लाइट की बटन है, ये थोड़ी सी हिल रही है, थोड़ा सा और क्वालिटी इंप्रूव हो सकती थी। यहाँ पर सेल्फ की बटन है, यहाँ पर आपको हाई बीम लो बीम मिल रही है, पास की बटन मिल रही है, और ये इंडिकेटर की मिल रही है, ये आपको हॉर्न की मिल रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे इसके टैंक पर, इसमें सेंटर में आपको ये चाबी लगाने वाला मिल रहा है। अब यहाँ पर ज़रा मैं इसको ऑन कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे लिक्विड क्रिस्टल इसमें आपको मीटर मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पर स्पीड बताएगी। यहाँ पर आपको ये घड़ी मिल रही है, डिजिटल वॉच मिल रही है, यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर मिल रहा है, यहाँ पर आपको टोटल किलोमीटर, यहाँ पर आपको फ्यूल मीटर, यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर, जिसको मैं सेलेक्ट करूँगा तो ट्रिप ए, ट्रिप बी और ये बैटरी बताएगी और टोटल, इतनी सारी सुविधाएं इसमें आपको मिल जाती है। बाकी यहाँ पर जैसे साइड स्टैंड का, और यहाँ पर आपको ये हाई बीम का, एबीएस का, न्यूट्रल का और ये चेक इंजन लाइट इस बाइक में आपको मिल जाती है। फिलहाल अभी इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलती है क्योंकि ये कम कीमत में आने वाली बाइक है। और ड्यूल स्टैंड इस बाइक में मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब इस स्पोर्टी बाइक का साउंड सुनाने का टाइम आ गया है और मैं ज़रा आपको साउंड सुना देता हूँ। इसका जो साउंड है वो यूनिकॉर्न और जैसे एसपी से ज़्यादा बेटर है। अब ज़रा एक बार बंद करके मैं स्टार्ट करता हूँ और सुनाता हूँ। तो भाई ये था इसका साउंड। अगर हम बात करें कि भाई माइलेज क्या देगी ये बाइक, तो माइलेज ये देगी आपको लगभग लगभग 30 से 40 के बीच में, क्योंकि ये पावरफुल स्ट्रीट फाइटर बाइक बनाई गई है इसलिए जिससे आप पावर को फील कर सकें और एक नेकेड बाइक पाएँ। तो जैसे आप, और स्लीपर क्लच इसलिए दिया गया है कि जैसे आराम से आप गियर शिफ्ट कर सकें और जिससे आपकी बाइक चल सके। तो आप इसको जाहिर सी बात है फास्ट भगाएंगे तो वहाँ पर माइलेज के लिए आप बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं करेंगे। तो तीस से चालीस के बीच में माइलेज मिलेगी, जैसा आप चलाएँगे वैसे ही इसमें आपको माइलेज मिलेगी। अब मैं ज़रा इसकी प्राइस को देखकर आपको बताता हूँ भाई इसकी प्राइस क्या है। लगभग इसकी प्राइस मैंने फ़ोटो खींच रखी है, तो भाई एक लाख छाछठ हज़ार on road price है गीता होंडा अयोध्या उत्तर प्रदेश में। आप इस शोरूम पर फ़ोन कर सकते हैं, मैं नंबर मिलेगा तो दे दूंगा। यहाँ पर फ़ोन करके इसकी ऑन रोड प्राइस पता कर सकते हैं। ये मैंने आरटीओ इंश्योरेंस और एक शोरूम को जोड़ा है जो कि एक लाख छाछठ हज़ार बता रहे हैं। आप बाकी शोरूम पर फ़ोन करके पता कर सकते हैं। अब इसमें एक बार में मैं आपको बताना चाहूँ तो एक स्पोर्टी नेकेड स्ट्रीट फाइटर लुक मिलता है, aggressive design, split grab rail, split seat, sporty split seat, 140 mm का वाइड टायर, 100 mm का आगे tyre, upside down fork with golden और असिस्ट स्लीपर क्लच और powerful engine, liquid crystal meter मिल जाता है। तो इतने सारी सुविधाओं के साथ ये बाइक आती है। अब आपको ये बाइक कैसी लगी आप लोग अपनी राय ज़रूर दें और माइलेज भी मैंने आपको बता दी है। इसकी टेस्ट राइड की वीडियो बहुत जल्द अवेलेबल हो जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।